Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए जनरल अवेयरनेस current affairs 2018 के टॉप क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। इसलिए इस वीडियो को दोस्तों स्किप न करते हुए लास्ट तक हमारे साथ बने रहें। इसके अलावा यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर दें, ताकि आपको exam से रिलेटेड डेली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मोटिवेट करें, इस वीडियो को शेयर जरूर करें जितने भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं, ताकि उनकी हेल्प हो सके। चलिए फिर दोस्तों स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेक्सटोर्शन के खिलाफ कानून बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? दोस्तों सेक्सटोरेशन के खिलाफ कानून बनाने वाला देश का पहला राज्य है ये जम्मू कश्मीर, ऑप्शन डी। आपको बता दें दोस्तों कि आरपीसी की धारा 354 ई के तहत जम्मू कश्मीर प्रभावशाली पदों पर आसीन व्यक्तियों, जिम्मेदार व्यक्तियों या जनसेवकों द्वारा महिलाओं के यौन शोषण पर प्रतिबंध लगाने वाले कानून को लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है। ठीक है, आरपीसी की धारा धारा 354 ई के तहत, ठीक है, 354 ई के तहत। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जम्मू कश्मीर। दूसरा क्वेश्चन है, कैट्रियोना ग्रे जिन्होंने मिस यूनिवर्स 2018 खिताब जीता किस देश से संबंधित हैं? तो ये संबंधित है फिलीपींस से, ठीक है, ऑप्शन सी फिलीपींस की है ये कैट्रियोना ग्रे। इन्होंने 17 दिसंबर को मिस यूनिवर्स 2018 खिताब अपने नाम किया है। आपको बता दें दोस्तों कि कैट्रियोना को पिछले साल की मिस यूनिवर्स जो थी डेमी ले नील पीटर्स ने इनको ताज पहनाया है। दोस्तों यहाँ पे मिस यूनिवर्स के बारे में आपको बता दें कि मिस यूनिवर्स और मिस यूनिवर्स संगठन द्वारा आयोजित किए जाने वाले वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिता है। और ये जो मिस वर्ल्ड है और मिस इंटरनेशनल और मिस अर्थ, ये समय जो दुनिया की चार बड़ी सौंदर्य प्रतियोगिताओं में से एक है। यहाँ से क्वेश्चन और बनता है कि इस प्रतियोगिता की शुरुआत कब हुई थी? तो 1952 में इसकी शुरुआत हुई थी। और जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है, भारत से जो दोस्तों दो सुंदरियाँ खिताब जीत चुकी हैं। वर्ष 1994 में 18 साल की उम्र में सुष्मिता सेन और वर्ष 2000 में 22 साल की लारा दत्ता ने उपलब्धि हासिल की थी। ठीक है, और मैंने आपको बता चुका है कि उन्नीस सौ बावन में अमेरिका के कैलिफोर्निया में पहली बार प्रतियोगिता आयोजित की गई थी। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कैट्रियोना ग्रे ये हैं फिलीपींस की, 2018 का मिस यूनिवर्स खिताब जीता, लेटेस्ट याद रखिएगा। और भारत की तरफ से पहली बार किसने जीता था मिस यूनिवर्स खिताब? उन्नीस सौ चौरानवे में सुष्मिता सेन। इतने पॉइंट आपको जरूर ध्यान रखने हैं, आपके आगामी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा आ सकता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, badminton world tour final trophy 2018 का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बनने का गौरव किसे हासिल हुआ? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पीवी सिंधु। देखिए दोस्तों, भारतीय शटलर पीवी सिंधु ने इन्होंने badminton world tour final trophy 2018 खिताब जीत लिया है और पीवी सिंधु ने फाइनल में जापान की नोजोमी ओकुहारा को हराया है, ठीक है? तो ये याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, आप हमारे साथ इस वीडियो में सॉल्व भी करते चलिए, यदि आपसे क्वेश्चन आ रहा है सॉल्व करते चलिए, नहीं आ रहा तो हमारे साथ याद करते चलिए, आपके आगामी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल होने वाला है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, भारत के पहले मानव रहित हवाई वाहन कारखाने को निम्नलिखित में से किस शहर में खोला गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हैदराबाद में, ठीक है। भारत में आपको बता दें कि हैदराबाद में भारत की पहली निजी यूएवी फैक्ट्री यानी अनमैन्ड एरियल व्हीकल फैक्ट्री शुरू हुई है और यह फैक्ट्री हैदराबाद के निकट शमशाबाद में अदानी एरोस्पेस एरोस्पेस पार्क में शुरू की गई है, ठीक है। तो भारत के पहले मानव रहित हवाई वाहन कारखाने को किस शहर में खोला गया है? हैदराबाद में, और ये अदानी एरोस्पेस द्वारा ही शुरू की गई है, ठीक है, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, हॉकी वर्ल्ड कप 2018 का आधिकारिक शुभंकर क्या था? मैं इसका शुभंकर क्या था? टर्टर ओली। ये कहाँ पे हुआ है? भुवनेश्वर में हुआ है, उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर में है हॉकी वर्ल्ड कप 2018। आगे मैं आपके क्वेश्चन बताऊंगा हॉकी से रिलेटेड और क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किस शहर में भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय स्थापित किया गया? यानी कि भारत की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी कहाँ स्थापित की गई है? तो ऑप्शन सी बड़ोदरा गुजरात में। देखिए दोस्तों, जो भारत के केंद्रीय रेल मंत्री हैं पीयूष गोयल और गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने देश के प्रथम रेल विश्वविद्यालय को लोगों को समर्पित किया है। आपको बता दें दोस्तों, रूस और चीन के बाद दुनिया की ऐसा तीसरा विश्वविद्यालय होगा जो रेल के कामकाज से जुड़े अध्ययन में संलग्न रहेगा, ठीक है। तो इससे पहले रूस और चीन में होगा और दुनिया का ऐसा तीसरा यूनिवर्सिटी होगा जो कि इंडिया में बड़ोदरा गुजरात में है, ठीक है, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? दोस्तों छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं Bhupesh Baghel, option C correct हो जाएगा, ठीक है, ये बन गए हैं। छत्तीसगढ़ के गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। और अभी दोस्तों हाल में जो पांच विधान पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए हैं, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम, ठीक है, उससे रिलेटेड भी मैं वीडियोस बना चुका हूँ, तो आई बटन पे यहाँ पे आप क्लिक करके ज़रूर देख लें, आपके आगामी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। चलिए, और आपको बताया तो छत्तीसगढ़ में टोटल नब्बे सीटें थी विधानसभा की, इसमें सिक्सटी एट अड़सठ सीटें मिली थी कांग्रेस पार्टी को और पंद्रह बीजेपी को। इससे पहले कौन थे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री? रमन सिंह। किस देश ने हॉकी विश्व कप दो अठारह जीता है? तो हॉकी वर्ल्ड कप दो अठारह जीत लिया दोस्तों बेल्जियम ने, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों बेल्जियम ने हॉकी विश्व कप दो अठारह खिताब अपने नाम कर लिया है। खास बात यह दोस्तों कि इसमें बेल्जियम ने पहली बार इस प्रतियोगिता को जीता है और फाइनल मैच में बेल्जियम ने तीन बार के वर्ल्ड चैंपियन नीदरलैंड को हराया है, ठीक है, नीदरलैंड को हराकर बेल्जियम जीत गया हॉकी वर्ल्ड कप दो अठारह, ठीक है। इससे पहले मैंने आपको शुभंकर बताया था और ये कहाँ हुआ है? भारत भुवनेश्वर में हुआ, ठीक है, उड़ीसा कैपिटल भुवनेश्वर में, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन नाइन्थ है, निम्नलिखित में से किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार दो अठारह सम्मानित किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार दो अठारह सम्मानित किया गया अमिताभ घोष को, ठीक है, अमिताभ घोष को, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है, इसकी शुरुआत हुई थी 1965 में, ये पॉइंट भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, बारह दिसंबर दो अठारह को किस देश ने आउटडोर धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाया है? दोस्तों आपको बता दें कि इसका संसद की जो स्वीडन की जो संसद है रिक्सडेगन ने आउटडोर धूम्रपान को निषेध करने के लिए एक बिल पारित किया है, जिसके अंतर्गत सार्वजनिक स्थानों जैसे खेल के मैदान, ट्रेन स्टेशन, प्लेटफॉर्म धूम्रपान करना अब निषेध हो गया है। तो यानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्वीडन, ठीक है, स्वीडन ने आउटडोर धूम्रपान पर प्रतिबंध लगा दिया है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, कौन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो मध्य प्रदेश के नए सीएम बन गए दोस्तों कमलनाथ, ठीक, इससे पहले थे शिवराज सिंह चौहान, अब वर्तमान में बन गए कमलनाथ। और मध्य प्रदेश के गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। सचिन पायलट दोस्तों राजस्थान का डिप्टी सीएम उप मुख्यमंत्री बनाया गया है, जबकि राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत हैं, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, दो दो हज़ार अठारह में विधानसभा चुनाव के बाद मिजोरम के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? दोस्तों मिजोरम के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं जोरमथंगा। इससे पहले थे ललथन हावला, अब नए बन गए हैं जोरमथंगा, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, तेरह दिसंबर दो हज़ार अठारह को तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? दोस्तों तेलंगाना के लगातार दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं कलवा कुंतला चंद्रशेखर राव, यानी के चंद्रशेखर राव बने हैं, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। ई एस एल नरसिम्हन है तेलंगाना के राज्यपाल, उन्होंने ही पद व गोपनीयता की शपथ दिलाई है, ठीक है। और इनकी पार्टी का क्या नाम है के चंद्रशेखर राव की? तेलंगाना राष्ट्र समिति, टी आर एस। तेलंगाना के नए चीफ मिनिस्टर कौन बन गए हैं? के चंद्रशेखर राव, कलवा कुंतला चंद्रशेखर राव। जापान ने निम्नलिखित में से किस चाइनीज शब्द को पारिभाषिक प्रतीक दो हज़ार अठारह के रूप में चुना है? दोस्तों आपको बता दें कि जापान ने दो हज़ार अठारह के लिए आपदा के लिए पारिभाषिक प्रतीक को चुन, चुनाव किया है। और बता दें दोस्तों कि यह प्रतीक एक चाइनीज अक्षर यानी सिंबल कैरेक्टर है, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आपदा। Question number fifteen most important है, भारतीय रिजर्व बैंक के नए गवर्नर यानी आरबीआई के नए गवर्नर कौन बन गए हैं? दोस्तों आरबीआई के नए गवर्नर बन गए Shaktikanta Das, option B correct हो जाएगा। देखिए दोस्तों आपको बता दें केंद्र सरकार ने ये भूतपूर्व वित्त सचिव थे शक्तिकांत दास को नया आरबीआई का पच्चीसवां गवर्नर नियुक्त किया है। उनकी नियुक्ति दोस्तों तीन साल के लिए हुई है और वे उर्जित पटेल की जगह लेंगे, ठीक, उर्जित पटेल का स्थान लेंगे, जिन्होंने दिसंबर दो हज़ार अठारह को अपने पद से ही स्वयं इस्तीफा दे दिया था।
तो अब नए गवर्नर बन गए हैं शक्तिकांत दास। इससे पहले थे उर्जित पटेल, पच्चीसवें नंबर के हैं, क्रम आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कि आरबीआई की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 को। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? एक जनवरी 1949 में, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। तो अभी लेटेस्ट न्यूज़ याद रखिएगा, आरबीआई के नए गवर्नर बन गए शक्तिकांत दास, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पत्रकारों में से किसे टाइम पत्रिका के पर्सन ऑफ द ईयर के रूप में वर्ष दो अठारह के लिए नामित किया गया? तो ये है जमाल खाशोग्जी, ऑप्शन बी। ये सऊदी अरब के दोस्तों मारे गए पत्रकार हैं। इनको कई अन्य पत्रकारों के साथ आपको बता दें टाइम पत्रिका के पर्सन ऑफ द ईयर के रूप में दो अठारह के लिए चुना गया है। और आपको बता दें कि इसके साथ ही जमाल खाशोग्जी ऐसे व्यक्ति बन गए हैं जिन्हें Time person of the year के रूप में मरणोपरांत चुना गया है। तो यानी कि ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन सेवनटीन है, निम्न में से कौन सा देश उच्चतम कार्बन उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चीन। देखिए दोस्तों, एक स्टडी में एक बात सामने आई है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्सर्जन के मामले में चीन सत्ताईस फीसदी हिस्सेदारी के साथ अव्वल बना हुआ टॉप पर है और अमेरिका जो पंद्रह फीसदी के साथ दूसरे स्थान पर और यूरोपीय यूरोपीय संघ जो है दस फीसदी के साथ तीसरे स्थान पर है। ठीक है, तो कौन सा देश उच्चतम कार्बन उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार है? चीन है। सेकंड नंबर पर है यूएसए, ठीक है, अमेरिका। निम्नलिखित प्रतिभागियों में से किसे मिस वर्ल्ड अठारह के रूप में ताज पहनाया गया है? तो पहनाया गया दोस्तों Vanessa Ponce de Leon Miss World अठारह बनी है और ये कहाँ की है? मैक्सिको की है। इनका कंट्री भी याद रखिएगा, कंट्री भी पूछ लेता है। और लास्ट ईयर की जो मिस वर्ल्ड थी दो हज़ार सत्रह की, भारत की हरियाणा की मानुषी छिल्लर, ठीक है। तो 2018 का मिस वर्ल्ड जरूर याद रखिएगा, Vanessa Ponce de Leon Mexico की हैं। आपके आगामी एग्जाम्स में क्वेश्चन जरूर देखने को मिल सकता है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, किसे सात दिसंबर दो अठारह को अगले मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों भारत के अगले मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम को, ऑप्शन ए। दोस्तों क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से किस शहर में भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन दो अठारह आयोजित किया गया? तो आपको बता दें दोस्तों, जल से संबंधित समस्याओं, गंगा संरक्षण एवं अन्य महत्वपूर्ण पद्धतियों पर दिसंबर में नई दिल्ली में भारत जल प्रभाव सम्मेलन दो अठारह आयोजित किया गया। तो यानी कि इसका ऑप्शन है करेक्ट है दिल्ली, ठीक है। तो ये थे दोस्तों most important question general knowledge current affairs के। आई होप आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, इस वीडियो को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आपका स्कोर कितना रहा है यदि आपने पूरा वीडियो सॉल्व किया है एक एक क्वेश्चन, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।